ओके, भाई और बहनों, स्वागत है आप सभी का। आज अपनी पिचकारियों में ज्यादा है, मतलब क्योंकि दो हफ्ते हो गए ना Roastverse नहीं आया, इसीलिए बहुत ज्यादा न्यूज है, तो जल्दी जल्दी करके शुरू करते हैं। सबसे पहले बारी है Daredevil एको की, क्योंकि पिछले हफ्ते उसका एक नई स्निपेट रिलीज करी गई जो देखने में बहुत ही ज्यादा धांसू थी। और मैं मजाक नहीं करूंगा, जहां भी एको की बात आती है एको का नाम बाद में दिमाग में आता है, पहले Daredevil दिखाई पड़ता है। हर कहीं बस यही लगता है तुम भी Daredevil हो, तुम भी Daredevil हो, तुम भी Daredevil हो, तुम भी Daredevil हो। खैर, तो इस क्लिप को देखकर एक नई बात यह पता चली है कि अब एको जो है वो दस की बजाय नौ जनवरी को रिलीज होगा, एक दिन पहले। एंड हमको तो जितना मिल जाए उतना ही बढ़िया है, बस ये एपिसोड सारे के सारे एक साथ रिलीज करे जा रहे हैं तो ये देखने में मजा आएगा। लेकिन इसी के साथ विंसेंट डोनोफ्रियो जो इसमें किंगपिन का रोल प्ले करेंगे, उन्होंने ये बात भी रिवील करी कि एको की तरह Daredevil को भी Marvel स्पॉटलाइट के अंडर रिलीज किया जा सकता है, क्योंकि Marvel वाले जैसे एको को ट्रीट कर रहे हैं वैसे ही Daredevil को भी एक मैच्योर टोन में ट्रीट किया जा रहा है। और जितना अटेंशन लोग Daredevil को दे रहे हैं उससे चार्ली और विंसेंट दोनों ही काफी ज्यादा अमेज्ड हो चुके हैं। Mature tone, Marvel spotlight, R rating confirm, जश्न की तैयारियां करवाओ मामा। फिर Spider-Man across the Spider-Verse के प्रोड्यूसर क्रिस्टोफर मिलर ने ये चीज बोली है कि वो लोग नी डीप, मतलब घुटने तक घुसे हुए हैं बियॉन्ड the Spider-Verse को बनाने में। और उन्होंने ये भी कहा कि वो लोग काफी सेटिस्फाइड हैं कि कहानी जहां पर जा रही है और हम सभी लोगों को एक काफी सेटिस्फैक्टरी कंक्लूजन देखने को मिलेगा इस पूरी ट्रिलॉजी का। अब आप घुटने तक घुसे होगे, हमको इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, बस इतना बता देना कि जब तक इस पिक्चर का आखिरी पार्ट आएगा तब तक हमारे घुटने सलामत रहेंगे कि नहीं। फिर तिमोथी शलामे, जिन्होंने ड्यून में और अभी अभी वोंका में काम किया, उन्होंने टॉम हॉलैंड को अल्टीमेट रिज मास्टर का नाम दिया। जब से इस आदमी ने ड्यून में ज़ेंडाया के साथ काम किया है तब से उसकी कम और उसके मर्द की ज्यादा पे ले जा रहा है तारीफें, कभी रिज मास्टर कभी जिज, छोड़। फिर इसके बाद स्पाइडरमैन फ्रेशमैन ईयर का नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा, तो इसके ऊपर एक एनिमेटेड सीरीज बन रही थी जिसको एनिमे में ट्रांसफॉर्म कर दिया गया क्योंकि इसको जापानीज स्टूडियो को दे दिया गया था, तो अब ये एनिमे फैशन में बन रही है। लेकिन फिर जापानीज स्टूडियो ने कहा कि इसका नाम हमको सूट नहीं कर रहा तो अब भी ठीक करके देता हूं, तो उन लोगों ने इसके नाम को भी बदल दिया है और अब इसका नाम हो चुका है फ्रेंडली नेबरहुड स्पाइडरमैन। आपके बारे में तो मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे ये नाम काफी पसंद आया because Spiderman has always been friendly neighbourhood, तो yeah I kind of like it. फिर इसके बाद what if का सीजन टू चल ही रहा है, अगर आपको नहीं पता तो, लेकिन इसके साथ ही साथ इसके सीजन थ्री को भी ग्रीन लिट कर दिया गया है, तो इसका सीजन थ्री भी आएगा। मुझे नहीं पता, ये इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, अगर आप लोग नहीं समझ पाए हो तो इसके सीजन थ्री के बाद सीजन फोर फाइव सिक्स भी आएंगे। हर साल जितनी भी पिक्चरें आती जाएंगी उसके साथ ये लोग what if नया निकालते जाएंगे, क्योंकि पिक्चरों के साथ what if भी प्रोग्रेस करता जाएगा। जो जो होता जा रहा है उसके साथ में एक एक सिनेरियो बनाते जाएंगे कि अगर ऐसा नहीं होता तो क्या होता। समझे नहीं समझे?
समझोगे भी नहीं। और इन दोनों एनिमेटेड सीरीज के अलावा Marvel ज़ॉम्बीज भी आने वाली है, लेकिन एक और नई एनिमेटेड सीरीज पे भी Marvel काम कर रहा है डिज्नी प्लस के लिए, जो दो हज़ार चौबीस में रिलीज होगी। इसका नाम है आईज ऑफ वकांडा, जो एक वकांडन वॉरियर के ऊपर फोकस करेगी। नहीं, ये हमारे तचाका तचाला नहीं होंगे, कोई डिफरेंट वॉरियर होगा। और इससे मुझे याद आया कि इन लोगों ने कुछ टाइम पहले बोला था कि हम लोग क्वांटिटी वाले कंटेंट पे फोकस करेंगे, क्वालिटी वाले पे नहीं। नहीं, वही तो कर रहे थे, हम लोग क्वालिटी वाले कंटेंट पे फोकस करेंगे, क्वांटिटी वाले पे नहीं, तो उसका क्या हुआ। लेकिन इसके साथ ही साथ अगर आप लोग नेटफ्लिक्स पे ब्लू आइड समुराई को एंजॉय कर रहे थे तो आपके लिए गुड न्यूज है, उसको भी सीजन टू के लिए रिन्यू कर लिया गया है। और अगर आप लोगों ने उसे नहीं देखा तो I will very strongly recommend, please go check it out, बहुत ही ज्यादा ऑसम है। और उसके साथ ही साथ प्लूटो को देखना मत भूलना, वो भी बहुत स्ट्रांगली रिकमेंडेड है। तो एक्वामैन टू थिएटर्स में चल रही है, जिसके बारे में हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखा मेरा रिव्यू तो वो जाकर चेकआउट कर सकते हो, यहाँ कहीं पे लिंक होगी। और डीसीईयू के समाप्त होने के बाद जग जाहिर हो चुकी है, लेकिन डब्ल्यूबी के एग्जीक्यूटिव्स ने इस फैक्ट को वेल नोन कर दिया है कि जेसन मोमोआ के लिए दरवाजे हमेशा खुले होंगे और जो जेम्स गन का नया डीसीयू बन रहा है उसमें वो लोग उसको नए रोल में कास्ट करेंगे। एंड हमने पिछले रोस्ट वर्स में इस बात को तो कवर कर ही लिया था कि जेम्स गन ने अपने भाई शॉन गन को मैक्सवेल लॉर्ड के रोल में कास्ट कर लिया। लेकिन इस बात से ज़ैकरी लेवाई बिल्कुल भी खुश नहीं है, क्योंकि उन्होंने क्लियर कट स्टेटमेंट दे दिया कि अगर आपका भाई डीसी चला रहा है तो फिर आप अपने आप को जिस रोल में चाहे उस रोल में कास्ट करवा सकते हो। क्यों, क्या हो गया? कुछ टाइम पहले तक तो आप खुद ही स्टेटमेंट दे रहे थे कि मेरे शज़ैम के रोल को तो कोई टच नहीं कर सकता। लगता है जेम्स गन जी आपका भी क्रीम रो, मेरा मतलब है कि रोल खा गए। लेकिन जॉर्ज क्लूनी ने फ्लैश पिक्चर में जो करना था वो कर लिया। फाइनली रोस्ट वर्स में वो डेब्यू कर चुके हैं, क्योंकि उन्होंने कहा कि अब वो ओशंस की नई पिक्चर पे काम करना शुरू कर रहे हैं। Finally they have a good script. ये तो मेरे लिए म्यूजिक से भी ज्यादा हो गया, यही सुनना चाहता था बस। अगर आप लोगों ने ओशंस इलेवन और ट्वेल्व चेकआउट नहीं करी है तो I would strongly recommend. Thirteen इतनी अच्छी नहीं थी तो वो जाने दो, इलेवन ट्वेल्व डेफिनेटली। लेकिन इसके साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि दुनिया में इतना माल बना ही नहीं है कि जिसको फूंक करके मैं एक बार फिर से बैटमैन का सूट पहन लूं। <laughs> सर आपकी क्या बात कर रहे हो, दुनिया में इतना माल नहीं बना कि जिसको फूंक करके हम एक बार फिर से बैटमैन एंड रॉबिन देख लें। फिर इसके बाद Dwayne the Rock Johnson finally अपनी पहली ए ट्वेंटी फोर की मूवी में स्टार करने वाले हैं। ये कहानी एक एम एम ए फाइटर को फॉलो करेगी, मार्क कर नाम के, जो कि यू एफ सी के पीक एरा में उसे दिखाएगी कि वो कैसे एडिक्शन, लव और दूसरी चीजों के साथ स्ट्रगल करता है। आखिरकार इतने सालों के बाद रॉक जी भी एक्टर बनी गए। डीसी की हायरार्की चेंज करने चले थे, अपना जॉनर ही चेंज कर बैठे। जेंडर नहीं बे, जॉनर। लेकिन एस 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 वालों के लिए खुशखबरी है, नहीं समझते अभी समझोगे। तो सिडनी स्वीनी ने कुछ दिनों पहले एक वीडियो अपलोड किया जिसमें उन्होंने एनीवन बट you, जो उनकी अपकमिंग मूवी, मतलब वहां तो रिलीज हो गई, यहाँ पे पांच जनवरी को होगी, उसके बिहाइंड the scenes या फिर डिलीटेड सीन को अपलोड किया जिसमें उनको एक हंट्समैन स्पाइडर ने काट लिया था और वो काफी छुईमुई टाइप का वीडियो है। और इसी के साथ सिडनी स्वीनी सिम संस्थान की तरफ से एक कविता आई है तो पेश करना चाहूंगा। जो लोग खाना खा रहे हैं वो अगले कुछ सेकंड स्किप कर सकते हैं। कि चूम लूं उस टट्टी में पड़े हुए मटर के दाने को, वाह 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 वाह, कि चूम लूं उस टट्टी में पड़े हुए मटर के दाने को कि कभी तो तेरे होठों से होके गुजरा होगा। अगर आप भी इसी तरह सदस्य बनना चाहते हैं सिडनी स्वीनी सिम संस्थान के, तो नीचे कमेंट्स में अपनी शायरी, अपनी कविता भेजना ना भूलें और बन जाइए सदस्य सिडनी स्वीनी सिम संस्थान के। फिर नेटफ्लिक्स ने कुछ टीवी शोज है जिनके स्पिन ऑफ्स कंफर्म कर दिए, जैसे कि Extraction, Wednesday, Witcher, Money Heist, Peaky Blinders, Stranger Things और आर्मी ऑफ the dead. इनका भी बढ़िया है, पहले अंडा लो, उसका ऑमलेट बना लो, फिर उसका येलो पार्ट निकाल के बॉइल कर लो, व्हाइट वाले की भुर्जी बना लो, दोनों को मिला के फिर बिरयानी बना ली। लेकिन इसके साथ ही साथ जेम्स गन ने अपने डीसीयू को लेकर कुछ कुछ अपडेट देना शुरू कर दी है। सबसे पहले उन्होंने बैटमैन टू को लेकर अपडेट दी, मतलब ये डीसीयू को लेकर नहीं है, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि उन्होंने बैटमैन टू की पिच सुनी है, लेकिन नो स्क्रिप्ट येट। इसको कहते हैं रद्दी रोना। पूरी दुनिया पिक्चर के लिए तरस रही है, आपने कम से कम कहानी तो सुन ली, फिर भी रो रहे हो। हर ताले की चाबी चाहिए तुमको, क्यों सरदार खान हो आप? फिर इसके बाद Kingdom of the Planet of the Apes एक नई ट्रिलॉजी शुरू करेगी प्लैनेट ऑफ the apes खत्म होने के बाद, और इसमें हमको सीजर नहीं देखने को मिलने वाला क्योंकि ये तीन सौ साल बाद सेट है उस पूरी ट्रिलॉजी की। मतलब तीन सौ साल बीत चुके हैं, और चलो बंदरों का तो समझ में आता है कि वो बंदर हैं, लेकिन इंसान भी नहीं माने, पैदा कर दिए। लेकिन इसके बाद स्वागत है आप सभी का हमारे साप्ताहिक गेमिंग सेगमेंट में। तो इस हफ्ते ऐसे कुछ खास मतलब बड़ा हुआ है, एक्चुअली बड़ा हुआ है। इंसोम्नियाक जो कि स्पाइडरमैन गेम्स बनाने के लिए फेमस है, उनको हैकर्स ने हैक कर लिया और बहुत बड़ा डेटा लीक कर दिया उनके वोल्वरीन गेम को लेकर। तो वोल्वरीन जो कि इंसोम्नियाक बनाने वाले थे और इसको दो हज़ार छब्बीस में रिलीज करने वाले थे, उसका एक बहुत बड़ा chunk of game play leak हो चुका है online and it looks like a game should look in its very early stages. और उसको देख के काफी लोग जज करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन मुझे काफी अच्छा लगा जितना मैंने देखा। मतलब उसमें वोल्वरीन है, लोगों को मारने की कोशिश कर रहा है and it it's kind of good. लेकिन उस पर से इंसोम्नियाक ने आकर के स्टेटमेंट दिया है कि वो इस चीज से डेवेस्टेटेड है, लेकिन फिर भी वो अपने ट्रैक से नहीं भटकेंगे और वोल्वरीन को टाइम पे रिलीज करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ हैकर लोगों ने एक उनकी स्लेट भी लीक कर दी जिसमें हमको ये पता चल गया कि उनके आने वाले गेम्स कौन से होंगे, which are absolutely mind blowing to be honest. अगर इस स्लेट पे बिलीव किया जाए तो इंसोम्नियाक इसके बाद वेनम पे गेम बनाने वाले थे, जो शायद माइल्स मोरालेस का एक वर्जन होगा। मतलब जो स्पाइडरमैन के बाद इन लोगों ने माइल्स मोरालेस जितना बड़ा गेम रिलीज किया था उतना ही बड़ा ये वाला गेम होगा। उसके बाद वोल्वरीन, फिर रैचेट एंड क्लैंक का सीक्वल, उसके बाद Spiderman three and then comes an X-Men game. और इतना ही नहीं, इस डेटा ब्रीच में एक और माइंड ब्लोइंग सी चीज भी रिवील हो गई है कि सोनी और Marvel के बीच में एक एक्सक्लूसिव कॉन्ट्रैक्ट हुआ है दो हज़ार पैंतीस तक एक्समैन के गेम्स बनाने का। मतलब दो हज़ार पैंतीस तक एक्समैन के गेम्स सिर्फ प्लेस्टेशन पर ही आ सकते हैं और कहीं नहीं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ ऐसा सुनने में आ रहा है कि वार्नर ब्रदर्स के प्रेसिडेंट डेविड जास्लाव जो है वो पैरामाउंट पिक्चर्स के एग्जीक्यूटिव से मिले हैं एक मर्जर डील के लिए। अगर ये सच हो जाता है तो काफी कुछ बदलाव आ जाएंगे। ज्यादा बड़े सपने नहीं है मेरे, बस एक बैटमैन और निंजा टर्टल्स की पिक्चर ही तो मांग रहा हूं। फिर इसके बाद फाइनली जेम्स गन अपनी सुपरमैन लेगेसी को चालू करने के लिए तैयार है। मार्च में फाइनली इसकी शूटिंग चालू हो जाएगी और इसको लेकर उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया। उन्होंने कहा कि उनकी प्रोडक्शन टीम ने बहुत मेहनत करी सेट्स बनाने के लिए और अब फाइनली वो दिन आ चुका है जब वो अपनी शूटिंग को स्टार्ट करेंगे, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो वो कभी भी अपनी रिलीज डेट को मेक नहीं कर पाते, which is July twenty twenty five. हम देखना चाहते हैं कि आपकी बंदूक क्या कमाल कर सकती है जेम्स गन साहब। लेकिन इसके बाद मूव ऑन करते हैं हमारी साप्ताहिक डेडपूल थ्री न्यूज की तरफ। तो सबसे पहले टेलर स्विफ्ट, जिसके बारे में हमने कुछ टाइम पहले बात करी थी, तो ऐसा बोला जा रहा था कि इस मूवी में डाजलर का रोल प्ले कर सकती है, लेकिन अब इन चीजों को डिबंक किया जा रहा है और ऐसा बोला जा रहा है कि इस मूवी में हमें लेडी डेडपूल देखने को मिलेंगी। तो टेलर स्विफ्ट लेडी डेडपूल हो सकती है, क्योंकि कुछ टाइम पहले उन्होंने डेडपूल का कॉस्प्ले किया था, तो this could happen ऐसा बोल रहे हैं। तो इस हिसाब से तो मैं भी विराट कोहली बन के इंडिया में खेल लेता हूं। लेकिन प्रोफेसर एक्सजेवियर को एक सरप्राइज मिलने वाला है, क्योंकि एमा कॉरिन, हाँ वही थी, तो वो बेसिकली इस पिक्चर में कैसेंड्रा नोवा का रोल प्ले करेंगी। अगर आप नहीं जानते कि कौन है तो आपको एक्समेन टू जो आई थी उसमें इनका भाई याद होगा चार्ल्स एक्सजेवियर का, बस ये उसी का लेडीज वर्जन है। अब कौन है क्या है ये पिक्चर देख के समझ ले। और जॉनथन मेजर्स को गए हुए जुम्मा जुम्मा हुआ नहीं था कि Marvel ने दूसरे लोगों के नाम छांटने शुरू कर दिए हैं, जिसमें से सबसे पहले आते हैं मैड्स मिकलसन। मुझे पता है कि इनको डॉक्टर स्ट्रेंज में ऑलरेडी कास्ट किया जा चुका है, लेकिन गेमा चैन ने भी तो दो रोल प्ले किए हैं ना एम सी यू में, तो ये भी कर सकते हैं, सुपर्ब एक्टर है। लेकिन इसके बाद जो दूसरा नाम मेरे को सुनने मिला वो तो बहुत ही माइंड ब्लोइंग था, and he was Ryan Gosling. अब ये किस रोल में होंगे हमको नहीं पता, लेकिन एक्टर बड़े उफान पे है तो कास्ट कर लेना चाहिए इससे पहले कि जो दूसरा स्टूडियो है वो इनको उठा ले। मैं बता रहा हूं ले लो, because अभी तो सिर्फ केन है, लेकिन आपके लिए ये कैंग भी बन सकता है। गंदा गंदा था पर ठीक है। लेकिन फिर ऐसा बोला जा रहा है कि अगाथा, मैं इसका नाम पूरा नहीं बोलूंगा क्योंकि कल को फिर बदल सकता है, तो ये जो भी शो है ये दो हज़ार चौबीस में रिलीज होगा, लेकिन इसके आठ एपिसोड्स हैं और नौवां जो है उसको स्पेशल के फॉर्म में रिलीज किया जाएगा, जिसका नाम होगा the witches road. नाम सुनने में तो बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है और ये कॉमिक बुक पे भी बेस्ड है, जिसके बारे में यहां बात नहीं करेंगे, नहीं तो पिलाई बहुत लंबी हो जाएगी ज्ञान की। लेकिन फिर आते हैं सबसे इंटरेस्टिंग खबर, और वो ये है कि फैंटास्टिक फोर के कास्ट अनाउंसमेंट्स किसी भी मोमेंट हो सकते हैं। मतलब घड़ी तो नहीं है अभी, लेकिन हो सकता है कभी भी, जैसे मैं बोल रहा हूं अभी कभी भी आ सकता है नाम। लेकिन अगर आप लोग सोच रहे हो कि कास्टिंग अनाउंसमेंट अभी तक किए क्यों नहीं है, पिक्चर की शूटिंग को एक ही महीना तो बाकी है, तो उसका रीजन बहुत ही सिंपल है। जॉनथन मेजर्स ने जो कांड किए हैं उसके बाद से डर का माहौल है। ऑल राइट, तो ये थी इस हफ्ते की सारी खबरें, मतलब पिछले दो हफ्ते की सारी खबरें। तो विद that being said हम लोग इस वीडियो को यहीं पर रैप अप करेंगे। वो बहुत ज्यादा हो जाता है रोस्ट वर्स, बहुत ज्यादा, वो भी दो हफ्ते का आनंद एक पूरे ऐसे करके देना। बाय, टाटा, टेक केयर। <laughs> मिलते हैं अगले हफ्ते। फ्लिक the news भी तो करना है, वो भी छूट गया तो बाय। सब्सक्राइब नहीं किया तो करना, लाइक करना, शेयर करना, you know what to do, पर तो करते हो नहीं। तो जाने से पहले comicverse से मैं हूं मोहित, और आप सभी लोग एज ऑलवेज बनना है तो जिंदगी में मेजर बनो, मेजर्स नहीं।
अब हमने दहलीज पार कर ली है।